हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ और नेशनल प्रिजुडिस का संब्री जो की बीए प्रिवेस एर के कोर्स का है आपने इसकी डिमांड की थी तो मैंने आज इस पर वीडियो बनाया फ्रेंट्स चलिए सुरू करते हैं और नेशनल प्रिजुडिस का संब्री इसे प्लीज क्यर्फुली सुनियेगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए ओलिवर गोल्ड स्मित का वर्तमान निबंद ये जो है उन्हें एक व्यक्तिगत निबंद कार के रूप में प्रस्तत करता है वो अपने बारे में बताते हैं कि वे एक घुमककर प्रकृत के व्यक्ति हैं अतर वे एक अस्थान से दूसरे स्थानों को जाते हैं वे शरायों में जाते हैं कावागरों में जाते हैं मतलब सारवाजनिक अस्थानों पर वे आते जाते रहते हैं, पता उन्हें भिन भिन प्रकार के लोगों से मिलना होता है, और उन्हें ये पसंद भी है, भिन भिन प्रकार के लोगों से मिलना उन्हें बहुत पसंद है, ऐसे ब्रहमण उन्हें किसी कला यों प्रकृत की उन्हें बहुत अच्छा लगता है इन यात्राओं के मद्ध उन्हें एक पार छे मनुश्यों की एक समू से संपर्क हुआ उनका वे एक बातचीत एक विशेपी चर्चा कर रहे थे वो जो छे मनुश्य थे वे एक बातचीत में बैसे थे यह एक राजनेतिक चर्चा थी जिस वे सब बाते कर रहे थे वे सभी एकमत नहीं थे सबके अलग-अलग विचार थे अतव वे लेखक की और मुड़े उनकी विचारों को उन्होंने आमंत्रित किया मतलब वो जानना चाहते थे कि राइटर के इसके बारे में क्या विचार है समू के लोगों ने भिन-भिन प्र फ्रांस के लोग चापलूस और नीच होते हैं जर्मनी के लोग सरावे होते हैं और जानवरों के समान अधिक खाते हैं ऐसा ये जेंटलमेन का कहना था स्पेन के निवाशी असभ्य और बहुत ही अजीब टाइब के होते हैं दुश्ट टाइब के होते हैं उनके विचार से अंग्रेज सबसे द्यालू और गुरवान होते हैं जब अंग्रेज ने अपने विचार विक्त कर दिया तो समू के प्रतेक विक्त ने उसकी विचारों वहाँ पे बैठे थे, सब ने समर्थ किया, लेकक ने उनके विचारों को पसंद नहीं किया, कि उन राइटर को उनके जो विचार थे वो पसंद नहीं आए, वह थोड़ी दिर के लिए गंभीर हो गया, गोर्ड स्मित थोड़ी दिर के लिए गंभीर हो गया, वह बहाना किया क वह घोर चिंतन में है और वह किसी गंभीर मामले पर सोच रहा है मतलब बातों को अंदेखा अंसुना करने की कोशिस की उन्होंने उनका देश अपने को वारता से अलग रखना था वह अंग्रेजों को अपने विचारों से दुखे नहीं करना चाहते थे क्योंकि उनका विचा लेकक से समर्थन करवाना चाहता था इसलिए वह उनसे पूछ रहा था इसलिए उसने लेकक से पूर विश्वास से पूछा कि क्या वह भी उसके विचारों के समान विचार नहीं रखता लेकक कहता है कि उसका स्वभाव गंभीर है वह अपनी विचारों को वहां वेक्त नह और कहा कि वह उनकी बातों को सुना नहीं तथा वह दूसरे राष्टकों के बारे में तब तक अपनी विचार नहीं दे सकता जब तक कि वह उन देशों का ब्रह्मर्ट ना कर ले और उनकी प्रकृतियों का साधानी पुर्वा कद्धन ना कर ले उसने डच के लोगों की प्रांसीसी, गमभीर, सैंसील और सब्धे होते हैं जर्मनी के लोग परिश्रमी तथा स्पेन के निमासी सांत होते हैं उसने अंग्रेजो को आरोपित किया कि वे हठी, अलَड़ एउं क्रोधि होते हैं वे सफलता में अतिप्रशन और दुख में अतिदुखी हो जाते हैं जो कुछ भी हो लेखक ने अंग्रेजों की उनकी उदार वीरता पूर चरित के लिए प्रशंशा की लेखक के विचार का समू के सभी छे सदश्य निरास हो गए वे जितने सदस्ति विसम निरास हो गए वे उससे द्वेश करने लगे इरस्या करने लगे राइटर से अंग्रेज बोला कि उसे लेखक पर आश्यर हो रहा है उसने आश्यर दिखाया कि एक इंग्लेंड का निवाशी जो अपने देश की सारी सुवधाओं को प्राप्त कर रहा है अपने देश की आलोशना कर सकता है वे सोचने लगे कि लेखक अंग्रेज विरोधी है लेकक ने सोचा कि उसने समू की सभावना को अपने प्रतिक हो दिया है वह सोचने लगा कि ऐसे लोगों से बातचित करना विर्थ है इसलिए अपने घर लोट आया वह सोचने लगा कि ऐसे लोगों से बातचित करना विर्थ है संसार में लोग विभिन विचार रखते हैं मूर्खतापूर्ग, हास्यासपद यहों दुर्भावनाउं से बिल्कूल भरे होते हैं लेकर कहता है कि संसार में विन विन प्रकार की कहावते होती हैं वह उस तारस्निक के विचार को अतिम पसंद किया उसने जब उस दार्षनिक से पूछा गया कि आप किस देश में रहते हैं एक पुरानी बात थी कि एक दार्षनिक से पूछा गया कि आप किस देश में रहते हैं तो उसने बताया कि वह विश्व का नागरिक है उसने अपने आपको विश्व का नागरिक बताया लेकर कहता है कि इस समय हम लोग भिन प्रकार के राष्ट के हो गए हैं जैसे कोई अपने को डच, कोई फ्रांसीसी, कोई जर्मन, कोई स्पेन का निमासी और कोई अपने को इंग्लेंड वासी बताता है लोग अपने को एक छोटे समू से जोडते हैं वे अपने को एक छोटे स्थान से और छोटे समाज से जोडते हैं बजाए इसके कि वे अपने को उस व्रह संसार के नागरिक के नाम से पुकारें तथा अपने को संपूर मानो प्रजाद का सदस्चे बताएं लेकर कहता है कि नीच और गुड़ीन अपने मस्तिस्क में ऐसी दुर्भावनाओं को पालते हैं यह आशिर है कि जो वे जो सिच्छित और सु संस्कृत हैं मतलब यदि असिच्छित हैं और यदि वे ऐसा सोछते हैं समझा जा सकता है कि उन्हें वो सिच्छित नहीं है तब वे ऐसा कर रहे हैं लेकिन यूदि कोई सिच्छित और सुसंस्कृत है इन दुर्भावनाओं से मुक्त नहीं है तो वेर्त है उसकी सिच्छा दिचा उचे जन्म के लोगों से ऐसी आसा नहीं की जा सकती अगर कोई वेक्ति जो उचे कुल में पैदा हुआ हो भद्र पुरुस हो ऐसी दुर्भावनाओं को रखता हो तो वह उदार होने का दावा नहीं कर सकता है वह बहुत ही तुछ और निन्न है वह उन लोगों की स्रेडी में पढ़ जाएगा जो यह कहते हैं कि जिनके पास निजी गुल नहीं होता है वे राष्ट के गुडों को अपनी प्रगति का आधार बनाते हैं मतलheid अपने देश की क्वाल्टी को लेकर करके डींगें आटते है जिनका स्वैं कजी कोई क्वाल्टी नहीं होती है वे उन कोमल लताओं के समान होते हैं जो अपने अंदर स खड़े नहीं हो सकते हैं उन्हें एक मजबूत ओक के ब्रिच की अवश्यक्ता होती हैं जिससे कि वे बल प्राप्त कर सकें और विकास कर सकें यह लतनाय पेड़ से चिपकती हैं और उसी के सहारे पनपती हैं इस प्रकार के लोग जिसके पास अपना गुर नहीं होता हम अपने देश से प्यार कर सकते हैं और अन्य देशों से भी प्यार कर सकते हैं लेकक अपने देश से प्यार करने को समर्थन देता है परंतु किसी भी प्रकार से वह यह श्वेकार नहीं करता कि हम दूसरे देशों के निमासियों से नफरत करें वह कहता है कि प्रयाया अतिशे शाहस् लोगों के धार्निक मामलों में देखा जाता है किसी वस्तु के लिए हमारा अतिशे प्रेम, शाहस- और उस्सा रजाता है, इसके पशात अंधविश्वास पैदा होती है ये वास्तविक देश भक्ति की भावना में बहुत बड़े अरचन होते हैं ये वर संक देशों के नागरिकों से भी प्यार करना चाहिए वह दार्षनिक के उस कथन को पसंद करता है जिसने अपने आपको विश्य का नागरिग बताया उसने अपने लिए कोई अलग प्रशंसा या अलग नाम नहीं चुना इसलिए उनकी विचार से जो भावना है नेस्नल आपका चेप्टर है था इसका समरी खतम हुआ कैसा लगा आपको प्लीज जरूर बताइएगा और इससे अधिक से अधिक लाइक करिए शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए थैंक यू फॉचिंग इस वीडियो